हरी खाथ से तादपर यह है कि जो हमारी दलहनी और गैर दलहनी फसले होती है उनके वनस्पतिक जीवन काल में, बृद्धी काल में एक उप्युक्त समय पर मृदा की उर्वर्ता और उत्पादक्ता बढ़ाने के लिए उनको या तो कल्टिवेटर द्वारा या डिस्क द्वारा खेतों में पलताई कर देते हैं जिससे क्या होता है, वाईë वन्डल का जो नतरजन है उसका दोहन करके निर्दा में इस्तिर करता है आपकी जो हरीखाद हो वो अधिक वृद्धी वाली हो तिब्री वृद्धी वाली हो वो कोमल जो उसकी जो टहनी हो जो उसके पत्ते हो जो उसके सखाएं हो वो कोमल होने चाहिए और अधिक उत्पादन वाले होने चाहिए वैसे पौधों का चैन करें जिनकी मुसला जड़े हो ताकि यो मिट्टी में गहराई से पोशक तत्यों का और उसमें वैसी प्रजातियों का चैन करें जिसमें की रोग लगने की संभावना कम हो पहली फसल है सनई सनई को आप वैसे म्रिदा में लगा सकते हैं जहां पर की जल भराव की समस्या न हो या हम कह सकते हैं कि बलूई या दोमट मिटी में इसकी खेती कर सकते हैं साथी साथ आप इसकी खेती मई से जुलाई के बीच में भी कर सकते हैं और जो बीजदर लगता है इसमें 80-90 kg प्रती हेक्टेर लगता है लेकिन यदि आप मिस्रित फसल ले रहें तो उस कद इस्थती में आपका 30-40 kg प्रती हेक्टेर बीच दर लगता है और यदि आप 50 दिन के बाद इसकी पल्टाई कर देते हैं तो लगभग आपको 20-25 टंग जीवांस की प्राप्ती होती है जिसे की लगभग आपको 80-120 kg नत्रजन की उपलब्दता खेतों में होती है दूसरी जो फसल है वो धेंचा है धेंचा को हम किसी भी प्रकार की जलवायू और किसी भी प्रकार की मिट्टी में लगा सकते हैं जैसे यदि जल भराव की स्थिति हैं वहाँ पर भी यदि आप इसको लगाएं तो जल्द ही आपको डेर से 2 मीटर की उचाई प्राप्त कर लेता है यदि उसर भूमी है उस कंडिसन में भी यदि 45 दिन बाद आप इसकी पलटाई करते हैं तो लगभग आपको 20-25 टन जिवांस मिलता है और 80-100 किलोग्राम नतरजन की उपलब्तता खेतों में हो जाती है जो तीसरी महतुपूर्ण फसल है वो गवार है और इसकी खेती आप वहां करें जहां सूखा वाला चेत्र हो या बलोई मिट्टी हो तो इसमें जो बीजदर लगता है वो लगभग 20-25 किलोग्राम बीजदर लगता है और यदि आप इसकी समय से पलटाई कर दें तो आपको 20-25 टन तक जिवांस मिल जाता है उर्ध है मूंग है इन दोनों की भी खेती आप फरीखात के रूप में कर सकते हैं इसमें आपकी एक और खूबी है कि आप एक बार फली की तुड़ाई भी कर सकते हैं फली की तुड़ाई करने के बाद आप उसका जो जिवांस होगा उसको आप हरीखात के रूप में ले सकते हैं यदि फली की तुड़ाई करके करते हैं तो 10-12 टन हरीखात मिल जाती है हरी खाद लेने के किसान भाई दो तरीके हैं, एक तो होता है अस्थानिक बिधी, अस्थानिक बिधी का मतलब यह हुआ है कि आप जिस खेत में हरी का हाद ले रहे हैं, उसी में इसकी पल्टाई कर दें, उसरी जो बिधी है वो है हरी पत्ती से हरी खाद देना, इसका मतलब य पास-पास में आपका यदि वैसी कोई पत्ती हो उसको आप बाहर से ले आके और अपने खेतों में फैलाके और उसमें जुताई करते हैं उसका समय बहुत important होता है बहुत ही महत्पून होता है यदि आप समय से उसकी पल्टाई नहीं किये तो जो हरी खाद होती है उसमें होता है सुरू में आपको लगबग 10 से 12 किलोग्राम नत्रजन प्रती हेक्टेर के हिसाब से देना होगा साथी साथ 40 से 50 किलोग्राम फासफोरस भी देना होता है